अलो आफ़ीवर वेल्कम बेक टो और चैनल गौरी मिस्टर डैजानर्ट आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाली है इस तरह के ब्लाउस की फिनिशिंग इस तरह से finishing वाला blouse हमें किस तरह से बनाना इसका part 1 अप्लोड हो चुका है तो यह रहा part 2 कि किस तरह से यहां तक की stitching करनी है हमारा multi color blouse में तक्स की marking भी मैंने बचा दीती अब हम तक्स stitch कर रहे हैं अस्तर और main fabric दोनों में सिलाई तक्स की हम अलग-अलग करेंगे ताकि cover हो जाए इस तरह तक्स की सिलाई मार देनी है फिर हम गले की finishing देंगे आगे और पीछे दोनों गला का finishing हमारा साथ में हो जाएगा फिर सीधे blouse पे सीधे main fabric पे उल्टा हमें हमारा main fabric इस तरह रखना है कि shoulder की सिलाई अंदर की तरफ से finishing वाली निकले तब हम यहां से सिलाई चालू कर देंगे नीचे वाले पार्ट से और इस तरह से stitch कर लेंगे पूरे neck line पे stitch कर लेना है neck को बिल्कुल भी खीचना नहीं है जब आप गले पे सिलाई मारों तो गले को मशीन के तरफ से परफूश करना है या यह मशीन के तरफ धक्का देना है अपने तरफ खीचना नहीं है अगर खीचोगे तो गला बढ़ जाएगा और इस folding on a neck बनाते का में समय आपको एक बात की ध्यान रखनी होगी वो मैं आपको second stitch में बताऊंगी आपको part 1 कैसा लगा यह सारे parts जब मैंने join किये वो ज़रूर comment में बताईएगा V proper shape बना दिया है shoulder to shoulder अच्छे से join करना है match करना है मतलब shoulder इदर उदर किसकना चीड नहीं चाहिए center point भी perfect match होना चाहिए इस तरफ हमने eye की पट्टी पहले ही ready रख दिया बना के अंदर की तरफ eye की पट्टी आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से हमने बना के रखी थी यह दोनों सेम होना चीए hook और eye का पट्टी अब अस्तर जो भी एक्स्ट्रा हो रहा है shoulder से नीचे तक वो हम नीचे से निकाल रहे हैं अब second stitch मैंने यहां तक इस तरह कर दी अब गले में सिलाई मारते वक्त आपको गले को इस तरह control में करना है यानि कि गले को एकदम ऐसे loose loose रखना है ताकि गला जो है shrink हो जाए यानि कम हो जाए माली जी आपने 10 का गला काटा है तो 9 इंच हो जाना चाहिए सिलने के बाद 11 नहीं होना चाहिए अगर 11 हुआ तो हमारा neck खिच जाता है तो इस तरह एकदम loose loose neck को रखने को रखके stitch करना है ताकि आपके body पे एकदम fit हो जाए अंदर बैट जाएगी skin में दबल सिलाई हो गई अगर आप beginner हो तो आप तीन सिलाई भी मार सकते हो अब कट लगा लेंगे वी में deep cut लगाना है हमें curve shape में भी cut लगा लेंगे अब यह इस तरह से हमने निकाल रहे हैं सीधा कर रहे हैं दूसरी तरफ हमने आई की पट्टी डाली थी तो इस तरह से जो है आई की पट्टी निकल जा रहे हैं बाहर देख सकते हैं shoulder दोनों तरफ से finishing हो गई और हमारी आई की पट्टी भी बाहर आ गई है इधर से हलका सा बड़ा लग रहा है तो मैं इस तरह से stitch कर रही है कम करने के लिए अब जो हम fusing tape का use करेंगे गले के अंदर आपको यह fusing tape लगानी है पहले बिना fusing tape normal iron कर देंगे फिर हमें यह fusing tape अंदर की तरफ रखनी है इस तरह और iron कर देंगे गले पर भी इस तरह fusing tape रखके iron कर देंगे ताकि जो हमाएं उपर टॉप स्टीच की जरुवरत नहीं पड़ेगी उपर की सिलाई हमारी दिखेगी नहीं तो designer blouse की finishing होती है इसमें में यही ध्यान रखना होता है कि उपर कोई भी सिलाई ना दिखेंगे लेना है इस तरह से night की finishing हो गई बिना उपर की stitch मारे हमारा में फैबरिक और लाइनिंग फैबरिक चिपक गया है एकदम कड़क हो गया steam से कैसे रगे आप सभी को neck की finishing अभी हम एक बार कप्स पे भी आयरन कर लेंगे है इस तर से यह योग जाइन करके इस तरह कवर कर लेंगे ताकि हमारी योग वाली सिलाई भी कवर हो जाए तो यहां पर हमें स्टीच लगा लेनी है योग नीचे ही अस्तर वाला योग अटेच कर लिया है और जैसा ही सामने तरफ से सीधा तरफ से दिख रहा है वैसा ही हमारा अंदर की तरफ से फिनिशिंग दिखेगा तो यह बैक पाइट भी कितना अच्छा से फिनिशिंग दिख रहा है हमारी आई की पट्टी भी पर्फेक्टली आ गई है जैसा के आपने देखा वीडियो में कप्स का शेप भी हमारा पर्फेक्ट आ गया अंदर और बाहर दोनों तरफ से फिनिशिंग जो है सेम है स्लीव अटेच कर लेंगे फ्रंट और बैक का ध्यान रखते हुए स्लीव अटेच करने के बाद यहाँ पर साइड फिटिंग करनी है साइड फिटिंग में हम चेस्ट की मार्किंग नहीं करते हैं क्योंकि चेस्ट हमने सिफ फ्रंट में बढ़ा ही होती है बैक में नहीं अपर चेस्ट का आधा मार्क करेंगे चेस्ट का नहीं अपर चेस्ट का आधा प्लस आदा इंच लूजिंग और कमर का आदा और प्लस अगर आपको आदा इंच लूजिंग चाहिए तो आपको मार्किंग उसके हिसाथ से कर लेनी है स्लीव्स राउंड का आधा मी मार्क कर लेंगे, यहां पर मिजिन नौस यह तो साढ़े चाहर पर मैं मार्क कर रही हूँ आप से भी को यह बलाउस की फिनिशिंग कैसी लगी, शोल्डर की फिनिशिंग, योग की फिनिशिंग, सब मैंने डीटेल में समझाने की ट्राइ की है पार्ट वन अगर नहीं देखा हो, तो जरूर देखेगा, अगर आप पार्ट वन देख चुके हों तो कमेंड में अपने रिव्यूज जहरूरर दीजिएगा अगे वीडियो अगर यहां तक देख रहे हैं आप तक चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिये अभी हमेरे blouse में सिर्फ side stitching और armhole में हमें interlock करने की ज़रुवत है और cups का shape हमारे body के size के according perfect आ जाएगा बले आप 32 size का बना हुआ 42 size का हमारी cutting में जैसी body होगी उस shape का cup size आ जाएगा इस तरह में हुका ही कर लेनी है और cups अगर डालना है तो आप side stitching से पहले अंदर रख सकते हैं